फ्रेंड्स, मेरा नाम है रोशन और आप सब देख रहे हैं CMC IT program technology channel. दोस्तों, आज के इस अध्याय में हम सीखने वाले हैं Microsoft Office 2010 या किसी भी वर्जन में ऑफिस को एक्टिवेशन करना। दोस्तों, ट्यूटोरियल शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप न्यू हो या फिर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर दीजिएगा, ताकि हमारे जितने लेटेस्ट वीडियोज हो सबका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, यहाँ पे देख रहे हैं Microsoft Office 2010 का विंडो है, जहाँ पे बहुत सारे कंपोनेंट मिलकर के ये विंडो तैयारी किया गया है। दोस्तों, यहाँ पे क्लियर आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एरर यहाँ पे मौजूद है, जहाँ पे document one Microsoft Office product activation failed. ये कब आता है दोस्तों? तो जब भी आप कोई भी ऑफिस चला रहे हो कंप्यूटर में, वर्ड, एक्सेल, एक्सेस या पावर पॉइंट कोई भी ऑफिस पैकेज चला रहे हैं, तो जो भी ओपन करेंगे, एक्सेल ओपन करेंगे या एक्सेस ओपन करेंगे या पावर पॉइंट, जो भी ओपन करेंगे तो सेम एरर यहाँ पे शो होगा। तो दोस्तों, हम इजीली एरर यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो हमें क्या करना होता है, एक्टिवेट करना होता है। कोई भी ऑफिस प्रोग्राम सेवन हो या टेन हो, हम इजीली हम एक्टिवेट कर सकते हैं। या कोई भी हम third party software यूज नहीं करेंगे और ना ही कोई भी हम स्क्रिप्ट कोई कोड यूज करेंगे। हम simple normally manually method, normal method से हम क्या करेंगे, तो ये जो है एरर को हमें रिमूव करना है और हमें एक फिर, फिर क्या करना है, तो ये जो ऑफिस जो है ऑफिस को हम एक्टिवेट करना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम सबसे पहले यहाँ पे इसे करते हैं क्लोज, बंद करते हैं और यहाँ पे दिस पीसी जो है यहाँ पे ये आइकन में हमें ओपन करना होगा। जब भी ओपन करेंगे तो एक अलग सा विंडो अपीयर्स होगा, जहाँ पे देख रहे हैं बहुत सारे ए सी ड्राइव, डी ड्राइव यहाँ पे है, ठीक है। इसे रूट डायरेक्टरी कहा जाता है। C root directory, D hard disk का पार्टीशन है। हमें क्या करना है, सी ड्राइव जो है यहाँ पे राइट क्लिक में यहाँ पे ओपन करना है। जब भी हम ओपन करेंगे तो ये अलग सा इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों यहाँ पे देख रहे हैं बहुत सारे फोल्डर्स हैं। तो यहाँ पे प्रोग्राम फाइल्स x86 और प्रोग्राम फाइल्स। दोस्तों एक बात जना दूं, अगर आप अपना सिस्टम में जो ऑफिस 64 रन कर रहे हैं तो आप यहाँ प्रोग्राम फाइल्स ओपन करना होगा फोल्डर। अगर आपके सिस्टम में जो ऑफिस 32 बिट का है तो प्रोग्राम फाइल्स x86 आपको ओपन करना है। तो चलिए हमारे सिस्टम में ये प्रोग्राम फाइल्स आप 32 बिट है तो हमें क्या करना होगा, x86 को करना है ओपन। जब भी ओपन करेंगे तो बहुत सारे फोल्डर यहाँ पे दोस्तों मौजूद होगा। यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे जो है ये बहुत सारे फोल्डर्स, इसमें कॉमन फाइल जो है यहाँ पे देख रहे हैं, कॉमन फाइल्स इस फोल्डर में हमें ओपन करना होगा। जब भी ओपन करेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट SHARE देख रहे हैं, यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट SHARE में क्या करेंगे, हम क्लिक करके करेंगे ओपन। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं ऑफिस software प्रोटेक्शन प्लेटफॉर्म। दोस्तों यहाँ पे जाना है और यहाँ पे राइट क्लिक करके हमें करना है ओपन। जब भी ओपन करेंगे तो यहाँ पे एक ई फाइल है, यहाँ पे देख रहे हैं दोस्तों O S P R E A R M ये नाम का जो फाइल है, इसमें सिलेक्ट राइट क्लिक करना है, ठीक है। रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, जब भी इसमें हम क्लिक कर देंगे तो क्या होगा, तो दोस्तों ये जो है कुछ देर के बाद हमें यहाँ जब भी हम इसे क्लोज करेंगे और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करेंगे तो क्या होगा, एक्टिवेशन फिर रीएक्टिवेट हो जाएगा। इसे करते हैं क्लोज। अब जब भी हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ओपन करेंगे तो देख सक-, आप देख सकते हैं जो एरर था, एरर ये क्या होगा, ईजिली यहाँ से रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह देख रहे हैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट वन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो इस तरह हम क्या कर सकते हैं, इजीली किसी भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो वर्जन है उसे हम इजीली विदाउट कोई सॉफ्टवेयर से, विदाउट कोई स्क्रिप्ट से, कोड से हम आसान, आसानी से हम क्या कर सकते हैं, तो एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आज का ट्यूटोरियल पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ शेयर करें और नई वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो हमारे बहुत सोशल मीडियाज है, आप कमेंट कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूं। धन्यवाद।